नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sky Chemistry Classes में। और विलयनों की सांद्रता वाले पद देख रहे थे, उसके अंदर एक होता हो गया था अपने द्रव्यमान प्रतिशतता, उसके बाद अगला है आयतन प्रतिशतता यानी वॉल्यूम Volume Percentage. और आयतन प्रतिशतता होती है विलयन के 100 भाग आयतनों में उपस्थित विलेय के आयतन भागों की संख्या। विलयन के 100 भाग आयतनों में उपस्थित विलेय के आयतन भाग की संख्या। कि अपने पास मान लीजिए 100 ml विलयन है, उसमें से विलेय कितना ml है वो उसकी आयतन प्रतिशतता कहलाती है। 100 भागों में से कितने भाग विलेय के आयतन की दृष्टि से उपस्थित है वो क्या कहलाती है, आयतन प्रतिशतता। कैसे निकालते हैं, लिखेंगे वॉल्यूम दोनों का ही, विलेय का भी और विलयन का भी। क्या ले रहे हैं, वॉल्यूम ले रहे हैं, तो वॉल्यूम Volume Percentage कहेंगे बराबर विलेय का आयतन, विलेय का आयतन बटा विलयन का आयतन। ये ml में ले रहे हैं तो ये भी ml में ले लेंगे। यदि ये 100 ml है, ये 2 ml है, तो कितना परसेंट आ जाएगा, 2%। यानी 100 भागों में 2 भाग उपस्थित है, 100 भागों में 5 भाग उपस्थित है, तो 5% आ जाएगा वॉल्यूम वॉल्यूम। मैं आपको अब ये सवाल कह दूं कि 25 ml एथेनॉल को 75 ml जल में घोलकर बनाए गए विलयन में एथेनॉल की द्रव्यमान प्रतिश-, सॉरी आयतन प्रतिशतता, एथेनॉल की आयतन प्रतिशतता ज्ञात कीजिए, बताओ कितनी होगी। तो 25 ml घोला है, विलयन को क्या मैं लिख सकता हूँ, विलेय प्लस विलायक। तो विलेय तो कौन है, एथेनॉल, विलयन, विलायक कौन है, जल। 25 ml एथेनॉल को 75 ml जल में घोला है, तो घोलने के बाद 25 ml ये, 75 ml ये, विलयन कितना हो जाएगा, विलयन का आयतन कितना हो जाएगा, विलयन का आयतन बराबर हो जाएगा 25 एम एल प्लस पिचहत्तर एम एल बराबर 100 एम एल। अब 100 भागों में देखो टोटल तो 100 है, उसमें 100 एम एल में कितना एम एल है एथेनॉल, 25, तो 25% आ जाएगा। और परसेंटेज निकालने के लिए अपन 100 से गुणा करते हैं, तो V/V%वी बराबर क्या आ जाएगा, 25 एम एल कितने एम एल में उपस्थित है, 100 एम एल में, इंटू हंड्रेड, एम एल से एम एल कैंसिल, 100 से 100 कैंसिल, कितना आया 25% आ जाएगा। तो इस तरीके से 100 आयतन की दृष्टि से 100 भागों में विलेय के आयतन की दृष्टि से कितने भाग उपस्थित हैं उसको क्या कहते हैं, आयतन प्रतिशतता कहते हैं। उसके बाद थर्ड है अपने पास द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता, W बटा V परसेंटेज। विलयन के 100 भागों में उपस्थित विलेय के भागों की संख्या, लेकिन इस बार क्या होगा, विलयन का आयतन लेंगे और विलेय का द्रव्यमान लेंगे। तो विलयन के आयतन की दृष्टि से 100 भागों में उपस्थित विलेय के भागों की संख्या द्रव्यमान की दृष्टि से या भार की दृष्टि से क्या कहलाएगा, द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता कहलाएगा। तो विलयन के 100 आयतन भागों में उपस्थित, आयतन की दृष्टि से 100 भाग, विलेय के भार भागों, भार की दृष्टि से भागों की संख्या, विलेय का तो क्या ले लेंगे, भार द्रव्यमान, और विलयन का क्या लेंगे, आयतन। तो विलयन के 100 आयतन भागों में उपस्थित विलेय के भार भागों की संख्या क्या कहलाती है, द्रव्यमान आयतन प्रतिशतता कहलाती है। इसको W यानी वेट, V प्रतिशत यूं दर्शाएंगे अपन, बराबर क्या हो जाएगा, विलेय का तो द्रव्यमान हो जाएगा और विलयन का आयतन हो जाएगा, विलयन का आयतन। यदि ये एम एल में है तो ये ग्राम में हो जाएगा। और परसेंटेज निकालते हैं तो गुणा कर दो 100 से। अब मैं आपको कहूं कि NaCl का क्वेश्चन अपने पास है, NaCl का 2% W बटा V का 500 ml विलयन बनाने के लिए कितने ग्राम NaCl की आवश्यकता होगी? NaCl का 2% W बटा V सॉल्यूशन बनाना है और विलयन का आयतन कितना रखना है, 500 ml। तो कितने ग्राम NaCl को अपने को पानी में घोलना पड़ेगा? तो ये दे रखा है W बटा V प्रतिशत, W बटा V प्रतिशत बराबर कितना, 2। विलयन का आयतन दे रखा है कितना, 500 ml, 500 ml। तो ये कर दो 2 W बटा V, यहाँ जाएगा परसेंटेज बराबर 2 है। विलेय का द्रव्यमान नहीं दे रखा, W ग्राम मान लेते हैं, बटा विलयन का आयतन कितना, 500 ml इंटू 100, काट दो, कितना आ जाएगा, 10 ग्राम। W, W कितना आ जाएगा, 10 ग्राम। तो 2% है W बीटा V की वैल्यू। W ज्ञात करना है, विलयन का आयतन 500 ml है, तो अपने पास आ जाएगा इंटू हंड्रेड से गुणा कर देंगे तो 10 ग्राम आ जाएगा, 10 ग्राम वेट। तो इस तरीके से अपन कैलकुलेट कर सकते हैं।